Hello everyone, welcome to my channel. मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। आप सभी को पता है कि मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा रहा हूं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है bpsc के लिए, DSSSB के लिए, EMRS के लिए, UP TGT के लिए, PGT के लिए, सभी के लिए ये जितने भी एग्जाम होते हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट है ये। और आप सबने मुझे बोला था कि सर पार्ट टू पार्ट करवाएं, सीरीज वाइज करवाएं, तो वैसा ही हो रहा है। तो चलिए, दो पार्ट इसके हो चुके हैं, मतलब कि इस प्रश्न पत्र के दो पार्ट हो चुके हैं और ये अब चल रहा है क्वेश्चन नंबर 51। संगीत में अंश स्वर से क्या तात्पर्य है? उदान स्वर, अनुदान स्वर, वादी स्वर, संचारी स्वर। इसका सही आंसर है सी, इसका सही आंसर है। अंश स्वर जो होता है आपका, उसी को वादी स्वर कहते हैं। अब देखिए क्या है, राग का सबसे महत्वपूर्ण स्वर वादी स्वर कहलाता है। इसे राग का राजा स्वर या अंश स्वर भी कहते हैं। इस स्वर पर सबसे ज्यादा ठहरा जाता है और बार-बार प्रयोग किया जाता है। किन्हीं दो रागों में एक जैसे स्वर होते हुए भी उनमें वादी स्वर के प्रयोग के द्वारा आसानी से फर्क बताया जा सकता है। एक बात मुझे आपको और बतानी थी कि आज हम बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक बहाली के बेस्ट बुक के बारे में, जो चक्षु प्रकाशन की है। इसमें आपको फर्स्ट पेपर का पूरा सिलेबस मिल जाएगा, मतलब कि qualifying Hindi plus English and GS का भी पूरा सिलेबस आपको इसमें मिल जाएगा। स्क्रीन पे आप अच्छे से देख पा रहे हैं। इसके साथ-साथ आप चक्षु प्रकाशन का ही स्टडी गाइड भी ले सकते हैं, जो आपको स्क्रीन पे अच्छे से दिख रहा है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 है, अति इष्ट स्वर कौन सा है? ग या कोमल ग या म या ध?
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी, माँ होगा अति इष्ट स्वर। ठीक है, जब दो स्वरों की सम्मिलित ध्वनि सुनने में मधुर और कर्णप्रिय लगे तो उस संवाद को इष्ट स्वर या अति इष्ट स्वर कहते हैं। पश्चात संगीत में इसे कॉन्सोनेंस कहते हैं। जब दो स्वरों की सम्मिलित ध्वनि आपस में मिलते हैं और वह सुनने में अति प्रिय लगे तो वह विवादी स्वर कहलाते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 है, सदारंग का वास्तविक नाम क्या था? नौबत खां, नियामत खां, फिरोज खां या मान सिंह? देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो है बी, नियामत खां। सदारंग हिंदुस्तानी संगीतकार कलाकार थे जिनका वास्तविक नाम नियामत खां था। इस, इनका जन्म 1670 ईस्वी। इन्होंने छोटे बड़े ख्यालों की रचना की। गायक तानसेन की पुत्री की 10वीं पीढ़ी सदारंग की थी। उनका उपनाम सदा रंगीले था। और बहुत सारे आपने बंदिशें सुनी होंगी जिसमें बोला जाता है सदा रंगीले, बहुत सारी ऐसे बंदिशें हैं। ठीक है, तो याद रखना ये पूछ दिया जाता है सदारंग का जो वास्तविक नाम है वो है नियामत खां। ठीक है, चलिए आगे। क्वेश्चन नंबर 54 है, मध्य ग्राम का पंचम कौन सी श्रुति पर स्थापित है? संदीपनी, अलापनी, तीव्रा या मंद्रा? मध्यम ग्राम का पंचम कौन सी श्रुति पर स्थापित है? देखिए इसका सही आंसर है ए, संदीपनी। मध्यम ग्राम का पंचम संदीपनी श्रुति पर है। ठीक है, मध्यम ग्राम का पंचम संदीपनी पे है, ये याद रखना। कौन सी श्रुति कैसे बताया गया है ये भी आपको आना चाहिए, म पे कौन सा है, प पे कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 55 है, किस राग में मध्यम के दोनों रूपों प्रकारों का प्रयोग होता है? आसावरी, काफी, पूर्वी या दरबारी? दोनों मध्यम का प्रयोग किया जाता है।
देखिए इसका सही आंसर होगा सी, राग पूर्वी साय काल सिंधी प्रकाश के समय गाने, गाए जाने वाला राग है। पूर्वी इसका सही होगा, दोनों मध्यम का इसमें प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यह पूर्वांग प्रधान राग है। इस राग में मध्यम के दोनों रूपों ऋषभ व धैवत कोमल शेष शुद्ध स्वर का प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर 56 है, हिंदुस्तानी स्वर कोमल ध कर्नाटक के किस स्वर से समानता रखता है? प्रति म है ये, ठीक है, प्रति म, कोमल ध शुद्ध ध शुद्ध नी, कोमल ध पूछा है, सही आंसर इसका सी हो जाएगा। ठीक है, दोनों ही शैलियों में शुद्ध ध तथा विकृत कुल 12 स्वर लगते हैं। दोनों ही शैलियों में शुद्ध तथा विकृत स्वरों से ठाट या मेल की उत्पत्ति होती है। हिंदुस्तानी कोमल ध तथा कर्नाटक का शुद्ध ध में समानता पाई जाती है तथा दोनों के गायन में आलाप तथा तान का प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर 57 है, प्रमाण श्रुति की अवधारणा किसने की? पंडित सारंगदेव ने, भरत ने, मतंग ने या पंडित भातखंडे ने? सही आंसर है बी, भरत ने। भरत के अनुसार षडज ग्राम में सत्रहवीं श्रुति पर तथा मध्यम ग्राम में सोलहवीं श्रुति पर स्थापित है। ठीक है, भरत ने के अनुसार षडज ग्राम में पंचम सप्तमी श्रुति पर और मध्यम ग्राम सोलहवीं श्रुति पर स्थापित है। दोनों ग्रामों के पंचम स्वर का अंतर कितना है? एक श्रुति है। इसी दोनों ध्वनियों में जो अंतर है वही प्रमाण श्रुति अंतर है। आज आपको पता चल गया होगा प्रमाण श्रुति क्या है। प्राचीन तथा मध्यकालीन ग्रंथकारों स्वरों को उनकी अंतिम श्रुति पर रखते हैं। प्राचीन काल अंतिम श्रुति पर रखते हैं, आधुनिक प्रथम श्रुति पर रखते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 है, षडज ग्राम में पंचम किस श्रुति पर रहता है? बारहवीं, तेरहवीं, सत्रहवीं या बीसवीं?
राइट आंसर इसका सी है, सत्रहवीं। षडज ग्राम पूछ रखा है, ठीक है, मध्यम में। षडज ग्राम में जो षडज है वो चतुश्रुति ऋषभ, त्रिश्रुति ऋषभ, गंधार, द्विश्रुति मध्यम, चतुश्रुति पंचम, चतुश्रुति धैवत, त्रिश्रुति निषाद, द्विश्रुति होता है। इसमें षडज पंचम, ऋषभ, धैवत, गंधार, निषाद और षडज मध्यम से परस्पर संवादी हैं, ठीक है। इसमें संवादी कौन किसके? इसके षडज पंचम सा और प, ऋषभ धैवत, रे और ध, गंधार और निषाद, ग अनी षडज मध्यम, सा और म, ये परस्पर क्या है? संवादी हैं, ये याद रखना। सा प और सा म ये दोनों तो हैं ही, रे ध और ग नी भी हैं। अब देखिए यहाँ पे षडज ग्राम में कुल कितनी श्रुतियां हैं? तो 22 है, मध्यम ग्राम में भी 22 ही होती हैं। और यहाँ पे दिखा रखा है कि अंतिम श्रुति पर रखा गया। देखिए चौथी श्रुति पे इसको रखा गया, सातवीं श्रुति पे रे को रखा गया, नौवीं श्रुति पे हर विभाग के अंतिम श्रुति पे रख दिया गया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 है, प्राचीन काल में गंधार स्वर किस श्रुति पर स्थापित था? क्रोधा, रक्तिका, वर्जिका, रौद्री। सही आंसर है ए, क्रोधा। प्राचीन काल में गंधार स्वर क्रोधा नौवीं श्रुति पर स्थापित था। क्वेश्चन नंबर 60 है, षडज ग्राम में पंचम से प्रारंभ होने वाली मूर्छना है अश्वक्रांता, उत्तरयता, सुध षडजा, मतस्कृता। तो इसका जो सही आंसर होगा सी होगा, ठीक है। क्या देखिए, षडज और मध्यम ग्रामों की कुल 22 श्रुतियां हैं तथा इन श्रुतियों का स्वरगत विभाजन दोनों ग्रामों में समान है। षडज और मध्यम ग्राम में भेद इतना ही है कि मध्यम ग्राम में पंचम एक श्रुति नीचे खिसका हुआ है, जहां षडज ग्राम में म प अंतरा चार श्रुतियों का है, वहां प ध तीन श्रुतियों का है। वह मध्यम ग्राम में म प तीन श्रुतियों और प ध चार श्रुतियों का, अर्थात।
षडज ग्राम में म चार प तीन श्रुति का है। अब मध्यम ग्राम में म तीन श्रुति का और प चार और ध पे है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 61 है, कर्नाटक संगीत के खरहर प्रिया मेल के स्वर किस हिंदुस्तानी संगीत के राग के समान है? भैरवी, काफी, मारवा या आसावरी? कर्नाटक संगीत के खरहर प्रिया मेल के स्वर किस हिंदुस्तानी संगीत के राग के समान है? तो बी आंसर इसका सही होगा, काफी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, बी सही आंसर है। देखो दोनों पद्धतियों में अनेक रागों के नाम बिल्कुल एक हैं, परंतु स्वर सर्वथा भिन्न है। उदाहरण के लिए हिंडोल, सोहनी, श्री आदि राग दोनों ही पद्धति में समान है, परंतु स्वर रूप की दृष्टि से एक दूसरे से भिन्न है। उत्तर भारत का हिंडोल कल्याण ठाट का है, दक्षिण भारतीय हनुमत तोड़ी भैरवी मेल का है और हमारे यहाँ के मालकोस से मिलता है। उत्तरी सोनी मारवा में जन्य राग है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या बोला गया है, उत्तर सोनी मारवा में जन्य राग है, दक्षिण सोनी खरहर प्रिया काफी के में से जन्य है। भैरवी राग कर्नाटक संगीत के भैरवी मेल, मारवा गमन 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 श्रेय मेल, आसावरी राग की बात की जाए तो नट भैरवी मेल अर्थात ठाट के समान है, ठीक है। तो इसका भी आंसर सही होगा, सबका इन्होंने बता दिया है इसमें। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 62 है, कलोपनता किसकी मूर्छना है? मध्यम ग्राम, देसी ग्राम, पंचम ग्राम, षडज ग्राम। इसमें आपको सिर्फ बताया गया है किस चीज के बारे में, ग्राम, श्रुति और मूर्छना, ठीक है। ग्राम, श्रुति और मूर्छना के बारे में बताया गया है, सबसे ज्यादा इससे प्रश्न आते हैं। इसका सही आंसर है ए, मध्यम ग्राम। मध्यम ग्राम में सात मूर्छनाएं बनती हैं जो निम्नलिखित हैं: सौवीरी, हरिनाश्वा, कलोपनता, सुधमध्या, मार्गी, पौरवी, हरिष्यका, ठीक है। हरनेक्टा लिखा हुआ है, ये हरिष्यका होता है, इस तरीके से होता है, ठीक है। कलम कल्पनता के यहाँ पे स्वर यहाँ पे इन्होंने दे दिए हैं, ये आप देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 63 है, तिलवाड़ा ताल सबसे अधिक अनुकूल होती है, द्रुत ख्याल, टप्पा, तराना या विलंबित ख्याल। तो सही आंसर इसका डी होगा, बड़े ख्याल के लिए ये प्रयोग की जाती है। तो तिलवाड़ा ताल में 16 मात्राएं, 4 विभाग, 1 5 13 पर ताली और 9 पर खाली होती है। इसका जो छंद होता है चार चार करके होता है, चार चार फोर फोर या सिक्सटीन, ठीक है, चार चार करके चार विभाग होते हैं। अंत यह एक समपद ताल है, विषमपदी ताल नहीं है। अनुमान है कि जब विलंबित लय में ख्याल गाने का प्रचलन बढ़ा होगा तभी इस ताल की रचना हुई होगी। इसका प्रयोग सदा विलंबित या अति विलंबित लय में ही, अति विलंबित लय में ही ख्याल अंग की गायकी के साथ संगत करने में किया जाता है। इसमें स्वतंत्र वादन नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 64 है, रागांक वर्गीकरण का उल्लेख किसने किया है? नारायण मोरेश्वर खरे, आचार्य बृहस्पति, पंडित विनायक राव पटवर्धन या पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि आप ही के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत की जा रही है और अगर आप शेयर ही नहीं करेंगे तो मुझे भी फिर मज़ा नहीं आएगा आप सभी को पढ़ाने में, क्योंकि मैं आपके लिए इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, अलग-अलग क्वेश्चन पेपर्स लाता हूँ, अलग-अलग एमसीक्यूज लाता हूँ। टेलीग्राम पे देख सकते हैं काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं, आप जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे रखा है, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे नीचे मिल जाएगा आपको लिंक, वहां से जुड़ सकते हैं। बाकी उसका नाम है ऑल म्यूजिक एग्जाम, नाम क्या है? ऑल म्यूजिक एग्जाम के नाम से है, ठीक है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, लेकिन आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि सभी की हेल्प होनी चाहिए, और लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर कर दिए। देखिए इसका सही आंसर होगा ए नारायण मोरेश्वर खरे, पहला आंसर इसका सही होगा। कल्लीनाथ के अनुसार रागांक वे राग हैं जिसमें ग्राम रागों की छाया हो। रागांक कौन है? जिसमें ग्राम रागों की छाया हो। नारायण मोरेश्वर खरे भारत के प्रख्यात शास्त्रीय गायकों में से एक थे। पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर के प्रमुख शिष्यों में उनका नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय था। मतलब कि ये किनके शिष्य थे? विष्णु दिगंबर जी के शिष्य थे। श्री नारायण मोरेश्वर खरे जी ने प्रचलित रागों के अंगभूत टुकड़ों को चुना और क्या किया?
टुकड़ों को चुना जिससे अन्य रागों का साम्य हो सके। इस प्रकार के रागों को एक वर्ग में रखकर रागांक संज्ञा से सम्मानित किया गया। ऐसे रागांकों की संख्या कितनी थी? तीस थी। ये भी पूछ दिया जाता है कि कितने रागांक होते हैं, तो तीस होते हैं। सन 1912 में खरे जी ने बंबई में गंधर्व विद्यालय की व्यवस्था संभाली, मतलब कि 1912 में, कहीं कहीं पे 1916 में भी दिया होता है, ठीक है। तो 1912 में इन्होंने क्या किया, गंधर्व विद्यालय की व्यवस्था संभाली। इसके द्वारा निर्मित लगभग 400 भजनों का संग्रह आश्रय भजनावली इनके द्वारा लिखी गई है के नाम से इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ है, आश्रम भजनावली, ठीक है, 400 भजन है उसमें। क्वेश्चन नंबर 65 है, स्वामी हरिदास गायक थे, टप्पा, चतुरंग, ध्रुपद या ख्याल। इनके एक शिष्य हैं जो बहुत ज्यादा फेमस है, उनका नाम आपको कमेंट में बताना है जल्दी से, वो भी। देखिए इसका सही आंसर होगा ध्रुपद गाते थे, ठीक है। स्वामी हरिदास भक्त कवि, शास्त्रीय संगीतकार तथा कृष्णोपासक सखी संप्रदाय के प्रवर्तक थे। वे उच्च कोटि के संगीतज्ञ थे। वे प्राचीन शास्त्रीय संगीत के अद्भुत विद्वान एवं चतुष ध्रुव ध्रुपदर्शैली दर्शैली के रचयिता थे, मतलब कि ध्रुपद। प्रसिद्ध गायक तानसेन इनके शिष्य थे। इनका जन्म 1478 में भारत में और मृत्यु 1573 में हुआ। तब लेकिन तिथि चलती थी, तिथि में इनका पूछा जाता है, जो भी पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 66, व्यकटमुखी ने बहत्तर मेल बनाने के लिए कितने स्वरों का प्रयोग किया गया था? आठ, सात, बारह, अठारह। अभी कौन सा साल चल रहा है? 2013 चल रहा है ना। आपको बताना है कि अभी तिथि कौन सी चल रही है, अभी तिथि कौन सी चल रही है, कमेंट करके बताइए। वेंकटमुखी ने बहत्तर मेल बनाने के लिए कितने स्वरों का प्रयोग किया था? तो बारह स्वरों का इन्होंने प्रयोग किया था। कितने स्वरों का किया था? बारह। देखो, पंडित वेंकटमुखी ने 1620 ईस्वी में ग्रंथ चतुर्दंड प्रकाशिका के नाम से ये प्रसिद्ध है, इनके द्वारा ये रचित ये ग्रंथ है। एक सप्तक में शुद्ध विकृत मिलाकर बारह स्वर होते हैं। इन्हीं बारह स्वरों की सहायता से ठाट तैयार होते हैं। उन्होंने ठाटों की संख्या निश्चित करने के लिए गणित का सहारा लिया। उन्होंने बहत्तर ठाटों में उन्नीस ठाट अलग चुन लिए। कितने? बहत्तर ठाट उन्होंने पहले माने और बहत्तर ही माना जाता है इनका। और बहत्तर ठाट में से उन्होंने क्या किया? उन्नीस ठाट अलग चुन लिए। उत्तरी भारत में व्यकट मुखी ने इन बहत्तर ठाटों को गलत नहीं मानना मानते हैं। बहत्तर ठाट को इन्होंने गलत नहीं मानते हैं। भातखंडे जी ने कितना चुना था? दस चुना था इसमें से, ठीक है। इन्होंने क्या किया, देखो फिर से सुन लो, अगर पूछा जाए कि वेंकटमुखी ने कितने ठाट माने तो बहत्तर माने, ये बिल्कुल सही है। लेकिन बहत्तर ठाटों में से उन्नीस ठाट इन्होंने क्या किया, अलग चुन लिए थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, सिक्सटी सेवन है, पांच स्वरों का समूह, एक प्राचीन स्वर व्यवस्था, एक संगीत का प्रकार, बंदिश का तीसरा भाग। ग्राम क्या है? तो ग्राम एक प्राचीन स्वर व्यवस्था है। क्या है? एक प्राचीन स्वर की व्यवस्था ग्राम है, जहां पे स्वर रहते हैं। ग्राम मीन्स गांव। हम कहाँ रहते हैं? गांव में रहते हैं। अब वैसे ग्राम में कौन रहता है? तो स्वर रहते हैं। ग्राम संवादी स्वरों का समूह है जिसमें श्रुतियों व्यवस्थित रूप से विद्यमान हो और मूर्छना, तान, वर्ण, अलंकार इत्यादि का श्रेय हो। ग्राम का अर्थ ही है स्वरों का समूह। सप्तक के सात स्वरों मूलभूत व्यवस्था के लिए ग्राम नाम है। इसी को पश्चात भाषा में स्केल कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है, धनबड़ या धनबाद नगर का संबंध किस संगीतज्ञ से है? आहोबल, सारंगदेव, मतंग या भरत? देखिए इसका सही आंसर होगा ए, आहोबल। आहोबल इसका सही आंसर है। पंडित आहोबल का जन्म सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में दक्षिण भारत में हुआ। अपने पिता कृष्ण पंडित जी से इन्होंने संस्कृत की शिक्षा ली। उत्तर भारत में धनबड़ स्थान पर रहते हुए सन 1650 ईस्वी में संगीत परिजात नामक संगीत ग्रंथ की रचना की। क्वेश्चन नंबर 69 है, तराने का आविष्कार किसने किया? अमीर खुसरो, तानसेन, बैजू बावरा या गोपाल नायक?
सही आंसर इसका ए, अमीर खुसरो ने किया था। ठीक है, तान तराने का आविष्कार कई मत हैं कि मरी फुंदमात के रचयिता अली के अनुसार तराना दिल्ली घराने के अमीर खुसरो का आविष्कार है। यह सूफी कविता के कलावान, कलावाना के रूप के समान है। तराना एक फारसी शब्द है जिसका अर्थ है एक गीत। ये भी पूछ दिया जाता है तराना कौन कैसा शब्द है, तो फारसी शब्द है, ये याद रखना। और जिसका इसका अर्थ पूछ दिया जाता है कि तराना का अर्थ क्या है, तो एक गीत। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 70 है, पंडित सारंगदेव ने मार्ग संगीत एवं देसी संगीत के अंतर्गत कुल कितने रागों को रखा है? दो सौ चौसठ, दो सौ पैंसठ, दो सौ तिरसठ या तीन सौ चौसठ? इसका सही आंसर है दो सौ चौसठ। ठीक है, दोनों मार्गी संगीत भी पूछा है और देसी संगीत दोनों पूछा है। अब देख लीजिए, मार्गी संगीत शब्द प्रधान और देसी संगीत स्वर प्रधान है। मार्गी संगीत क्या है? शब्द प्रधान और देसी संगीत स्वर प्रधान है। मार्गी संगीत ईश्वर निर्मित है और देसी संगीत मनुष्य द्वारा बनाया गया है। मार्गी ईश्वर ने बनाया है और देसी संगीत मनुष्य ने बनाया है। मार्गी तथा देशी संगीत के अंतर्गत दो सौ चौसठ रागों का उल्लेख पंडित सारंगदेव ने किया है। सारंगदेव ने दो सौ बारह सौ दस से लेके बारह सौ सैंतालीस भारत के संगीत शास्त्री थे, जिन्होंने संगीत रत्नाकर नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की। इस ग्रंथ में संगीत व नृत्य का विस्तार से वर्णन है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 71 है, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर को कौन सा सम्मान प्राप्त हुआ? पद्म भूषण, पद्मश्री, पद्म विभूषण या भारत रत्न? सही आंसर है बी, पद्मश्री। कब हुआ था? था 1955 में हुआ था। अब देखिए क्या है पद्मश्री। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर एक प्रसिद्ध हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत गायक हैं, जिनका जन्म 24 जून, ये याद रखना, 1897 में हुआ। इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, संगीत मार्तंड पुरस्कार, संगीत महा महोदय, पद्मश्री आदि सम्मान प्राप्त हुआ। सन 1934 में इन्होंने मुंबई में संगीत निकेतन की स्थापना की। ये भी पूछ दिया जाता है इन्होंने किस चीज की स्थापना की, तो संगीत निकेतन की स्थापना की थी, ये याद रखना। और 1955 में इन्हें पद्मश्री मिला था। यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, मैंने आपको बता दिया अलग से। क्वेश्चन नंबर 72 है, सूल ताल का प्रयोग प्राय किस गायन शैली में होता है? ख्याल, ध्रुपद, धमार या ठुमरी? सही आंसर है बी।
सूल ताल का प्रयोग ठुमरी में, ध्रुपद। सूल ताल में 10 मात्रा, 5 विभाग, 1 5 7 पर ताली और 3 9 पर खाली पड़ती है। इसका जो छंद होता है वो होता है दो दो करके उसका होता है 5, ठीक है, दो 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 छंद इसका चलता है। सूल ताल मृदंग का एक समपद ताल है। इसका प्रयोग अधिकतर मध्य लय में और ध्रुपद अंगम की गायकी के साथ संगत करने में मृदंग स्वतंत्र वादन के लिए किया जाता है। इसमें परन, रेला, उठान आदि बसता है, ठीक है। मेन है क्या, इसे ध्रुपद में अंग में प्रयोग किया जाता है। इसकी मात्रा कितनी है, तो 10 मात्रा की होती है ये, ये याद रखना, ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये थोड़ा, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 73 है, नाद के कितने प्रमुख लक्षण है, 3, 4, 5 या 7? नाद के कितने प्रमुख लक्षण हैं? सही आंसर इसका होगा ए। संगीत रत्नाकर ग्रंथ में नाद की 3 विशेषताएं बताई गई हैं। नाद की तारता, ऊंचाई नीचाई, ठीक है, नाद की तीव्रता, ठीक है, नाद का गुण। नाद की इन्हीं तीनों विशेषताओं को नाद का लक्षण भी कहते हैं। विशेषता और लक्षण एक ही चीज होता है, ठीक है, लेकिन विशेषता लक्षण को इसमें तो एक ही चीज बताया गया है, लेकिन होते ही अलग-अलग है। अगर आप इसे हन-, हिंदी के अनुसार देखोगे तो विशेषता अलग, विशेषता अलग चीज है और लक्षण अलग चीज है। किसी चीज के बारे में उसकी विशेषता बताना कि उसमें, उसमें क्या क्वालिटी है, उस चीज की क्या क्वालिटी, क्या प्र-, उसको है, लक्षण है, उसका लक्षण है ना। तो वैसे तो ये चीज दोनों चीज अलग है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने नाद की इन्हीं तीन विशेषताओं को नाद का लक्षण भी माना जाता है, ठीक है। चलिए आगे अब देखिए क्वेश्चन नंबर 74 है, किस संगीत उद्धारक ने संगीत शास्त्र के मतभेदों को दूर करने के लिए 5 अखिल भारतीय संगीत सम्मेलन कराए? पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर, आचार्य बृहस्पति, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे।
देखो ये थ्योरी भी साथ में हो रहा है, इसलिए थोड़ा सा एक प्रश्न को करने में टाइम लगता है, लेकिन आप अच्छे से कर पाए ताकि आपके माइंड में सब कुछ सेट हो जाए अच्छे से। देखिए इसका सही आंसर होगा डी, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे। क्या होगा? पंडित विष्णु नारायण भातखंडे इसका सही आंसर है। देखिए पंडित विष्णु नारायण भातखंडे हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के विद्वान थे। आधुनिक भारत में शास्त्रीय संगीत के पुनर्जागरण के अग्रदूत थे, जिन्होंने शास्त्रीय संगीत के विकास के लिए भातखंडे संगीत शास्त्र की रचना की तथा कई संस्थाएं तथा शिक्षा केंद्र स्थापित किए। इसमें लखनऊ तथा मैरिस म्यूजिक कॉलेज, जो अब भारत खंडे संगीत विद्यापीठ के नाम से भी जाना जाता है। ग्वालियर का माधव संगीत महाविद्यालय जो बड़ौदा, ठीक है, दो मिनट, ग्वालियर का माधव संगीत महाविद्यालय, ठीक है, ठीक है, बड़ौदा का म्यूजिक कॉलेज, ये याद रखना, बड़ौदा में म्यूजिक कॉलेज विशेष रूप से उल्लेखनीय है। लखनऊ का मैरिस स्कूल कॉलेज जो भातखंडे बन गया विद्यापीठ। संगीत सम्मेलन में भातखंडे जी के जो महत्वपूर्ण भाषण हुए वो अंग्रेजी में a short historical survey of the music of upper India नामक पुस्तक के रूप में प्रकाशित होती है। क्वेश्चन नंबर 75 है, वीणा के तार की लंबाई पर 12 स्वरों के स्थान निश्चित करने वाले प्रथम, प्रथम संगीतज्ञ कौन थे? आहोबल, श्रीनिवास, लोचनिया, भरत। सही आंसर इसका ए होगा आहोबल। ठीक है, कौन थे? आहोबल थे। देखिए पंडित आहोबल द्वारा रचित संगीत परिजात 1650 ईस्वी संगीत का परम ग्रंथ है, जिसमें प्राचीन ग्रंथ, उम, प्राचीन परंपरा को मानते हुए 12 श्रुतियों पर आधुनिक सप्तक के सात स्वरों की स्थापना की गई। प्राचीन परंपरा के अनुसार 22 श्रुतियों की गणना के आधार पर संगीत के स्वरों की स्थापना की जाती थी, परंतु आहोबल ने वीणा के 22 श्रुतियों की गणना के आधार पर संगीत के स्वरों की स्थापना की जाती थी, परंतु आहोबल ने वीणा के तार का लंबाई का विधान करके इस पर 7 शुद्ध और 5 विकृत स्वरों का स्थान निश्चित करके स्वरों की स्थापना को सरल और वैज्ञानिक बना दिया। तो देखिए ये आज थे हमारे 25 प्रश्न और 75 तक प्रश्न हो चुके हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से मैं आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न करवाते रहूंगा, बस आप साथ ना छोड़िएगा, क्योंकि अगर आपने साथ छोड़ दिया तो मैं भी साथ छोड़ दूंगा, फिर आपकी तैयारी नहीं हो पाएगी। अभी मैं अग्रसर हूं आपकी तैयारी करने के लिए, करवाने के लिए। ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आपको मैं बस यही कहता हूं कि जो चीज फ्री ऑफ कॉस्ट है उसका लाभ ज्यादा उठाएं, लेकिन शेयर जरूर करें ताकि सब तक वीडियो पहुंचे, ठीक है। और ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दो। कोई भी प्रॉब्लम होता है वो कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा और वहां पे लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। अगर आप नहीं वैसे जुड़ पा रहे हैं तो सर्च कर लीजिए ऑल म्यूजिक एग्जाम, सर्च करोगे तो सर्च के माध्यम से भी आप जुड़ सकते हैं। अगर आप जुड़ने का आपका मन है तो आप वहां से जुड़ सकते हैं, काफी लोग वहां पे जुड़े हुए हैं। हाँ, तो बस आज के लिए इतना ही। तो अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा और प्रिपरेशन के साथ जबरदस्त रहिएगा। तो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।